Hello and welcome everyone, मैं sachin vishwakarma स्वागत करता हूं आपका आपके अपने फेवरेट प्लेटफॉर्म Krishi Shiksha पर। आज के इस वीडियो में आपके लिए बीएससी एग्रीकल्चर सिक्स सेमेस्टर के beneficial insects and pest of horticultural crops and their management के पेपर का सॉल्यूशन लेकर आया हूं। तो आप लोग फटाफट से अपना आंसर मिला लीजिए और इस वीडियो को फटाफट से शेयर कर दीजिए सभी के पास, ताकि वो लोग भी अपना आंसर मिला पाएँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आप जो है अगर आने भी आगे आने वाले समय में भी गाइडेंस और कुछ मतलब एग्रीकल्चर से रिलेटेड जानकारी चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके रखिएगा। आपको एमएससी एंट्रेंस से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो मेरा नंबर आपको मेंशन होगा, वहाँ से भी पूछ सकते हैं। बाकी मैं चैनल पर आप वीडियोस जो है अपडेट करता रहूँगा तो आपको वहाँ से मिल जाएगी। पहला क्वेश्चन है, आम का चूर्णिल बग अंडे कहाँ देता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आम का चूर्णिल बग जो है ये मिट्टी के अंदर अंडे देता है, मृदा के पंद्रह सेंटीमीटर नीचे। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा। इसके बाद है मिथाइल यूजिनॉल प्रभावी प्रबंधन है। तो मिथाइल यूजिनॉल जो है ये प्रभा प्रभावी प्रबंधन है आम के फल मक्खी का। ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट होगा। इसके बाद है स्टोप्टेरा ल्यूटेरा की एक साल में कितनी पीढ़ियाँ पाई जाती हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा आठ। इसके बाद है हेनोसिप्लेचना विजिंटियो ऑक्टोपंक्टाटा, इस इस पर जो है कितने धब्बे पाए जाते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा अट्ठाईस। ऑप्शन डी करेक्ट होगा। फिर है बैक्ट्रोसिरा डॉर्सैलिस है एक, तो ये जो है mango fruit fly, guava fruit fly और ओरिएंटल फ्रूट फ्लाई तीनों होता है, मतलब ऑप्शन डी इसमें करेक्ट होगा, उपरोक्त तो सभी। इसके बाद है किस प्रकार के अंडे से श्रमिक मधुमक्खी का विकास होता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा फर्टाइल। इसके बाद है एपिस मेलीफेरा प्रतिदिन अंडे कहाँ देती है? तो एपिस मेलीफेरा प्रतिदिन अंडे जो है कितने अंडे देती है? तो ये जो है पंद्रह सौ से दो हज़ार इसका आंसर होगा। इसके बाद है एपिस मेलीफेरा का ड्रोन गर्भ काल है, तो इसका उत्तर हो जाएगा नौ सही एक बटे दो दिन। फिर है मैंडिबुलर ग्लैंड फेरोमोन का कार्य क्या है? तो क्या कार्य होता है इसका? इसका कार्य होता है प्रवास को रोकना यानी प्रिवेंट स्वार्मिंग एंड अंडाशय के विकास को रोकना और कॉलोनी की एकजुटता बनाए रखना। तो इसका सभी सही कार्य होता है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा, उपरोक्त सभी। इसके बाद है श्रमिक मधुमक्खी के उदरीय खंड पर मोम ग्रंथियां पाई जाती हैं, तो ये तीन से लेकर छः पर पाई जाती हैं, ऑप्शन बी इसका करेक्ट होगा। फिर है मधुमक्खियों में संचार की खोज किसने की थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा कार्ल वॉन फ्रिश ने, ऑप्शन डी होगा। फिर गोल नृत्य द्वारा मधुमक्खियों में खाद्य स्रोत की सूचना प्राप्त होती है, तो ये जो है पचास मिलीमीटर से सॉरी पचास से पचास मीटर से कम होता है, तब ऑप्शन ए करेक्ट होगा। फिर है मेलेटिन संबंधित है, तो मेलेटिन संबंधित है मधुमक्खियों के जहर से। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो इसका उत्तर हो जाएगा थाइसैक ब्रूट प्रोटोजोआ। चौदह नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन सी करेक्ट होगा।
अगला क्वेश्चन है, ऑयल ऑफ वाइट रोग कारक है, इसलिए ऑफ वाइट, इसलिए ऑफ वाइट जो है ये रोग कारक है माइट, ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट होगा। फिर है स्टीफलिंग, स्टीफलिंग एक प्रक्रिया है, तो स्टीफलिंग किस प्रकार की प्रक्रिया है, इसका उत्तर हो जाएगा आपका स्टीफलिंग में प्यूपी के अंदर, सॉरी कोकून के अंदर जो प्यूपा होता है उसको मारा जाता है, इसमें थोड़ा उल्टा लिख दिया है ये, बाकी ऑप्शन यही करेक्ट होगा, ऑप्शन बी। फिर है निम्नलिखित में से कौन सही नहीं है, कौन सा सही नहीं है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ग्रेस्ट्री बैक्टीरिया, ये जो है बैक्टीरिया से नहीं होता, ऑप्शन सी इसका होगा। इसके बाद है एक्जोरिस्टा सॉर्बिलेंस एक है, तो इस एक्जोरिस्टा सॉर्बिलेंस जो है एक लार्वल पैरासिटॉइड होता है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा। फिर निम्नलिखित में से कौन रेशम कीट एकाहारी प्रकृति का है, तो बॉम्बिक्स मोराई और फाइलोसोमिया रिस्नी, ये जो है दोनों ऑप्शन करेक्ट होगा, तो ऑप्शन डी करेक्ट होगा, ए और डी बी दोनों। इसके बाद है केंद्रीय मूंगा इरी अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान का मुख्यालय स्थित है, तो ये जो है लादोईगढ़ असम में स्थित है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है, तो इसमें से जो सही सुमेलित नहीं है वो हो जाएगा आपका शुगर केन लीफ अपर, ये जो है कोटेसिया फ्लेविपेस, ये जो है गलत हो जाएगा, बाकी ये तीनों जो है सही हैं आपके, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट होगा। ये जो है शुगर केन लीफ हॉपर का नहीं होता है, ये शायद सूट बोरर का होता है, ऑप्शन सी होगा, यही जो है गलत है, हंड्रेड परसेंट राइट आंसर है उसका ऑप्शन सी। इसके बाद है H N P V, H A N P V is effective biocontrol agent of, यानी हेलिकोवर्पा जो एन पी वी होता है ये किसके कंट्रोल के लिए इफेक्टिव होता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा तीनों, यानी कि ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। फिर है डायमंड बैक मॉथ का वैज्ञानिक नाम है, तो Plutella xylostella, option A correct होगा। फिर है मेलन फल मक्खी अंडे कहाँ देती है, तो ये जो है इनसाइड the pulp, गुदे के अंदर देती है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। फिर है कद्दू के लाल कीड़ा का कुल है, तो कद्दू के लाल कीड़े का कुल जो है क्राइसोमेलिडी, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है ग्रेटर मोमी कीड़ा का वैज्ञानिक नाम है, तो ग्रेटर मोमी कीड़ा का वैज्ञानिक नाम जो है Galleria mellonella, option C correct होगा। फिर है भारत में सर्वाधिक लाख उत्पादन, भारत में सर्वाधिक लाख उत्पादन करने वाला राज्य है, तो ये जो है झारखंड है। और अगला है लाख के कीट के जनक कौन है, तो लाख के कीट के जनक जो है टका टचर्ड को माना जाता है, ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट होगा। इसके बाद है कुसुम का वैज्ञानिक नाम है, तो कुसुम का वैज्ञानिक नाम ऑप्शन ए करेक्ट होगा, चेसलेरा स्लेच स्लेचेरा ओलियोसा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट होगा। इसके बाद है सामान्यतया नर लाख कीट का जीवन काल है, तो ये जो है आपका तीन से चार दिन होता है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। फिर है बैसाखी फसल का संचारण समय है, तो ये अक्टूबर नवंबर होता है आपका, इसका इनोकुलेशन पीरियड टाइम। अगला है भारतीय प्राकृतिक प्राकृतिक राल और गोंद संस्थान कहाँ पर है, जो headquarter of Indian Institute of Natural Resin and Gum, तो ये रांची में है।
इसके बाद है पलास किस लैक स्ट्रेन का बेहतरीन पोषक है? तो कुसुमी और रंगीनी दोनों का हो जाएगा, ऑप्शन ए और बी दोनों हो जाएगा। इसमें हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है, लेकिन यही ऑप्शन जो है सही हो सकता है। इसके बाद है लाख कीट का प्रमुख परभक्षी है, तो लाख कीट का प्रमुख परभक्षी जो होता है, जो आपका ये होलकोसीरा पल्वीरिया है और यूब्लेमा इमाबिलिस है और क्राइपो क्राइस क्राइसोपा स्पीसीज है, ये तीनों जो है लाख कीट के प्रेडेटर होते हैं। और लेकिन ये जो होलोसीरा पल्विएरा और यूब्लेमा इमेमिलिस है, ये दोनों मिलके जो है इसको चालीस परसेंट नुकसान पहुंचाते हैं, जबकि ये जो है ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। तो इसमें जो है क्राइसोपा स्पीसीज उत्तर हो सकता है। इसके बाद है पायरिल्ला परप्यूसिला। इस क्वेश्चन में जो है पूछा तो है प्रेडेटर के बारे में, है तो तीनों प्रेडेटर, लेकिन जो मेजर प्रेडेटर है ये सी हो सकता है। इसके बाद है पायरिला परप्यूसिला का परभक्षी है, तो पायरिला परप्यूसिला का परभक्षी जो है ये रोडारिया कॉलोनिस और ये तीनों ऑप्शन में बत्तीस नंबर क्वेश्चन में ऑप्शन सी करेक्ट होगा, क्राइसोपरला कार्निया, ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा, पायरिला परप्यूसिला का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। इसके बाद है चीन के बाद विश्व में कौन सा देश सर्वाधिक रेशम उत्पादन करता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा भारत, ऑप्शन सी करेक्ट होगा छत्तीस नंबर क्वेश्चन का। इसके बाद सैंतीस नंबर है विश्व में सर्वाधिक रेशम उपभोग करने वाला देश, तो इसका उत्तर भी भारत होगा। और रेशम में फाइब्रिन और सेरेनिन की प्रतिशत होता है, तो ये अस्सी से अस्सी अनुपात बीस होता है। और रेशम एक है, तो रेशम एक जो है ये तीनों होता है, फाइबर प्रोटीन, रानी तंतु और जैव स्टील, बायोस्टील, ऑप्शन डी इसका करेक्ट होगा। कौन सा देश पांचों प्रकार के रेशम का व्यावसायिक उत्पादन करता है? तो ये हो जाएगा आपका इंडिया। और भारत का कौन सा राज्य शहतूत रेशम का सर्वाधिक उत्पादन करता है? तो ये हो जाएगा आपका कर्नाटक। और भारतीय मौन पाठन का जनक, यानी हिंदी में पता नहीं क्या लिखा है, Indian apiculture, who is the father of Indian apiculture, तो इसका उत्तर हो जाएगा न्यूटन, ऑप्शन ए बयालीस का करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सही है, यानी इसमें से कौन सा सही है? तो इटालियन मधुमक्खी एपिस मेलिफेरा सही है, यही सही होगा तिरालीस नंबर, क्योंकि एपिस मेलिफेरा इसी का नाम होता है, तो ऑप्शन ए तिरालीस का करेक्ट हो जाएगा। फिर डंक रहित मधुमक्खी का कुल है, तो डंक रहित मधुमक्खी का कुल मेलिपोना होता है, मेलिपोना। इसके बाद है मेलिपोनिडी। अगला क्वेश्चन है भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम एस एटवाल ने इटालियन मधुमक्खी का प्रवेश कराया? तो इसका उत्तर हो जाएगा पैंतालीस नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन डी, पंजाब और हिमाचल प्रदेश, बी और सी दोनों। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन है कि गर्मी और वसंत ऋतु के दौरान जब स्थिति अनुकूल और भोजन उच्च कोटि का होता है तो मधुमक्खियाँ तैयार करती हैं। तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा आपका स्वार्मिंग, यानी कि स्वार्मिंग होगा इसका उत्तर। ऑप्शन सी जो है ये करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पुरानी रानी को नई रानी मतलब कुंवारी रानी से प्रतिस्थापित करने को क्या कहा जाता है? Replacement of old queen by a new daughter queen is called. तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ए, यानी सुपर सीजर। इसके बाद है शाही भोजन उत्पन्न किया जाता है, तो शाही भोजन उत्पन्न किया जाता है आपकी हाइपोफायरिंजल ग्लैंड से। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन का बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बी ब्रेड को कहते हैं, तो बी ब्रेड जो है पालन ग्रेन, पालन ग्रेन को कहा जाता है। उनचास नंबर क्वेश्चन का बी ऑप्शन भी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है मधुमक्खी का प्रथम उदरीय खंड मेटाथोरेक्स के साथ संयुक्त होता है जिसे कहा जाता है, जिसे कहा जाता है प्रोपोडियम। इसका भी बी करेक्ट होगा। इसके बाद है देवमूंगा रेशम कीट का वैज्ञानिक नाम है, तो देवमूंगा का वैज्ञानिक नाम होता है आपका इक्यावन नंबर क्वेश्चन में ऑप्शन सी करेक्ट होगा, थायोफाइलिया रिलीजियोसा। और इसके बाद है देवमूंगा सॉरी मूंगा रेशम कीट का कुल क्या होता है, तो मूंगा रेशम कीट का कुल होता है आपका option C Saturniidae. Option C इसका करेक्ट होगा। देव मूंगा जो रेशम कीट होता है इसका कुल होता है सटर्निडी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है बॉम्बिक्स मोराई है, तो बॉम्बिक्स मोराई जो है ये मलबरी सिल्कवर्म यानी सहतूत रेशम कीट होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है सुनहरे पीले रंग के, एक मिनट ये क्वेश्चन आगे पीछे हो गया है, तो आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। फिर क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि सुनहरे पीले रंग का रेशम कीट प्राप्त किया जाता है, तो सुनहरे पीले रंग का जो रेशम कीट होता है वो मूंगा से प्राप्त होता है। इसके बाद है कि सहतूत के रेशम कीट का डिम्भक अवस्था होती है, तो इसका उत्तर हो जाएगा तीस से पैंतीस दिन, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है मादा लाख कीट का मुखांग होता है, तो ये होता है चुभाने और चूसने वाला, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। इसके बाद है लाख कीट में किस प्रकार का जनन पाया जाता है, तो इसमें जो है ओवोविविपेरस पाया जाता है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। फिर है अट्ठावन नंबर क्वेश्चन, लाख कीट के शिशु को कहते हैं, तो लाख कीट के शिशु को कहा जाता है क्राउलर, ऑप्शन सी करेक्ट होगा इसका भी। और अगला क्वेश्चन है उनसठ नंबर, मादा कीट के शरीर पर पीला धब्बा, पीला धब्बा का संकेत है, तो इसका संकेत होता है कि ये जो है एग लेइंग करने वाली है, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन है कौन सी फसल में सर्वाधिक लाख पैदा करती है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी रंगीनी। तो वीडियो को अपने सभी दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट मिलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।